अपनी बेटी को जबरदस्ती बैले डांस सिखाने के लिए उसकी मां सबसे पहले उसके हाथ पकड़ लेती है और उसकी पीठ पर अपना पैर रखकर उसके शरीर को मरोड़ने लगती है। इन सब से इस लड़की को बहुत ज्यादा दर्द होता है, लेकिन इसकी मां इस पर ध्यान नहीं देती, जिससे होता यह है कि पीठ पर ज्यादा दबाव के कारण इस लड़की की रीढ़ की हड्डी टूट जाती है। अब किसी लाश की तरह ये लड़की जमीन पर गिर जाती है। ये लड़की हिलने डुलने में असमर्थ है, परंतु इसकी आंखों में अभी भी कुछ हलचल बाकी होती है। इस लड़की की माँ यही ही नहीं रुकती, बल्कि ये तो अपनी बेटी में एक मैकेनिज्म को फिट करके उसे एक डॉल बना देती है। तब से ये लड़की किसी मैकेनिकल म्यूजिक बॉक्स की तरह गोल गोल घूमती व डांस करती है। दस साल से अधिक समय के बाद कई लोगों को पुरानी हवेली में एक डॉल मिली है। तभी विलियम नाम का लड़का उस पर ढके कपड़े को हटा देता है, जिसके अंदर इन्हें बुरी हालत में एक लड़की की डॉल मिलती है। लेकिन हैरानी की बात है कि लड़की की शक्ल अभी भी जवान है। तभी लूसी नाम की लड़की उस मैकेनिकल म्यूजिक बॉक्स में एक चाबी डालकर उसे चालू कर देती है, जिससे वो डॉल लड़की गोल गोल घूमकर डांस करने लगती है। डांस के खत्म होते ही उस डॉल लड़की को एहसास हो जाता है कि कोई तो उसके आसपास है। अब क्योंकि उसकी आंखें बंद है तो इसलिए वो चारों ओर सूंघना शुरू कर देती है। तभी अचानक वह आगे बढ़ती है और लूसी का गला दबाने लग जाती है, लेकिन लूसी काफी मजबूत होती है, इसलिए वो उस डॉल लड़की को अपने आप से दूर धकेल देती है।